सो हेलो फ्रेंड, अभी हमने कुछ दिन पहले ये सीपी प्लस का फोर चैनल वाला पूरा सेटअप लगवाया था सीसीटीवी कैमरे का। तो भाई आज मैं बताने वाला हूं कि आप इसको वाईफाई से कैसे Connect करेंगे, मतलब आप इस कैमरे को ऑनलाइन किस तरीके से करेंगे। जैसे कि आप कहीं बाहर हैं और अपने घर का व्यू देखना चाहें सीसीटीवी कैमरे के थ्रू, तो भाई इसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले कैमरा ऑनलाइन करना पड़ते हैं, ठीक है। पहले ऑनलाइन करेंगे, फिर उसके बाद आप इसका लाइव व्यू देख सकते हैं। फ्रेंड, कैमरे को मोबाइल से Connect करने के लिए आपको सिर्फ टू स्टेप फॉलो करना, ठीक है। अब वो स्टेप क्या है मैं सारा कुछ आपके सामने बताने वाला हूँ। फिलहाल आपको क्या करना है, आपको वीडियो जो है स्किप नहीं करना है बिल्कुल भी। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं वीडियो। फ्रेंड बढ़ते हैं पहले स्टेप की तरफ। तो पहला स्टेप यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है हमारे पास आरजे कनेक्टर। भाई ये वाईफाई के साथ में मिलता है। जैसे कि यहाँ देखिए मैंने जियो एयर फाइबर लगाया हुआ है, तो आपको कुछ इस तरीके के आरजे कनेक्टर मिलते हैं और इसको आप मार्केट से भी ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए ये आरजे कनेक्टर होते हैं, ठीक है। तो हम फिलहाल ये केबल के थ्रू Connect कर रहे हैं कैमरा, ना कि वाईफाई से, ठीक है। वाईफाई से तो Connect हो ही रहा है, बट ये केबल के थ्रू Connect होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो ये कुछ इस तरीके की लीड है। और यहाँ देखिए गाइस, सबसे बढ़िया चीज ये है, हमारा जियो एयर फाइबर है और जो हमारा डीवीआर है वो दोनों पास पास है, मतलब इसको Connect करना काफी ज्यादा आसान हो जाएगा हमारे लिए। जैसे कि आपका वाईफाई कहीं लगा हुआ है और डीवीआर कहीं है, तो ये इसमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है, ठीक है। वहां तक वायर आपको पहुंचानी पड़ेगी। अगर आपका पास पास में है तो भाई आप इजिली जो है इसको Connect कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए हम डीवीआर को बाहर निकालते हैं। ये हमारा सीपी प्लस का डीवीआर है, तो यहाँ पर एक आरजे कनेक्टर का सॉकेट मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कनेक्टर Connect होने वाला है और फिर उसके बाद ये जियो फाइबर में Connect हो, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ देखिए इसको जो है फोल्ड कर लिया ताकि ये वायर जो है लटके नहीं। तो हम पहले तो डीवीआर में लगाते हैं ये केबल। यहाँ देखिए हल्की सी आवाज आएगी, फिर उसके बाद ये Connect हो जाएगा। अब हम इसको फाइबर में लगा, फाइबर को बाहर निकालते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, ये को कोई सा ही फाइबर हो तो उसमें कुछ इस तरीके के लैन कनेक्टर देखने को मिल जाएंगे, काफी सारे कनेक्टर मिल जाते हैं। तो इसी में आपको ये लगा देना, ठीक है। तो यहाँ जैसे ही ये Connect हो जाएगा तो ये एलईडी जो है ब्लिंक करने लगी। इसमें भी एलईडी ब्लिंक करती है और ये जो डीवीआर है इसमें भी एलईडी ब्लिंक करती है। और अभी ये स्थिर है, स्टेबिलिटी के इसी तरीके से ये ग्लो करेगी। जब हम इसका लाइव व्यू देखेंगे तब ये ब्लिंकिंग करने लग जाएगी। इससे पता चलता है कि कैमरा जो है लाइव कोई देख रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको भी फिट कर देता हूँ। अब आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है गाइस, बस इतना ही करना था। तो हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है, हमने are connector RJ cable इसमें Connect कर दिया है। अब हमारा ये कैमरा ऑनलाइन हो चुका है। अब क्या करना है, अब आपको कुछ नहीं करना है, अब सिंपली एक ऐप डाउनलोड करना है। अब वो ऐप कौन सी है मैं आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड मैं आईफोन एंड एंड्रॉइड दोनों से Connect करके आपको दिखाऊंगा, क्योंकि आईफोन के लिए ऐप अलग आती है एंड एंड्रॉइड के लिए अलग आती है। तो आईफोन के लिए आपको सिंपली क्या करना है, तो सबसे पहले मैं आईफोन के बारे में बात करूंगा। यहाँ पर आपको चले जाना है ऐप स्टोर में, यहाँ पर आपको डाउनलोड करना है आईसी मोबाइल, ठीक है, आई सी एम ओ बी।
ये आपको सर्च करना है। तो यहाँ देखिए ये वाला ऐप सामने आ जाता है, 1.7 के इसकी रेटिंग है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। फ्रेंड ये वाला जो ऐप है वो CP Plus कैमरा में ही काम करता है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड ये ऐप डाउनलोड हो चुका है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। ये देखिए सीपी प्लस आ रहा है, इसको अलाउ कर देना है। यहाँ से थोड़ा सा आपको स्वाइप करना है, ये देखिए इसको आगे बढ़ा देना है। बाकी कंट्री सिलेक्ट करना है आपको, इंडिया सिलेक्ट कर देना है। बाकी यहाँ पर एग्रीमेंट आ रहा है, इसको नेक्स्ट कर देना है। बाकी यहाँ पर आ गया ऐड डिवाइस, यहाँ से डिवाइस आपको ऐड करना है, इसको अलाउ करना है। अब ये आ जाता है एस एन नंबर। अब ये एस एन नंबर कहाँ मिलेगा, क्योंकि ये स्कैन होगा एक क्यू आर कोड। अब वो क्यू आर कोड कहाँ मिलता है, क्यू आर कोड मिलेगा इस डीवीआर के पीछे, ठीक है। तो चलिए मैं डीवीआर बाहर निकालता हूँ। अब इस डीवीआर के पीछे ये स्कैनर मिलेगा मुझे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड ये है क्यूआर। तो चलिए फ्रेंड इसको हम स्कैन, ये देखिए काफी जल्दी स्कैन कर लिया इसने। अब इसको नेक्स्ट कर देना, ठीक है। बाकी अब यहाँ पर कुछ सेटिंग्स पूछ रहा है। अब यहाँ पर गाइस पूछ रहा है कि आपका कैमरा कौन सा है, वायरलेस कैमरा है, वायर्ड कैमरा है, तो हमारा वायर्ड है। तो चलिए इसको हम आगे बढ़ाते हैं। बाकी डिवाइस नेम एंड एडमिन, बाकी पासवर्ड, ठीक है। तो डिवाइस नेम सीपी प्लस हम लिख देते हैं, ठीक है, सीपी प्लस लिख दिया। बाकी यहाँ पर आ जाता है पासवर्ड, आपने जो कैमरे का पासवर्ड होगा तो भाई वो आपको यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड हमने पासवर्ड डाल दिया है। तो चलिए अब करते हैं इसको सेव, इसको अलाउ कर दिया हमने। तो ये थोड़ा सा टाइम यहाँ देखिए गाइस, अब ये कैमरे जो है ऑनलाइन हो चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइस आ चुका है। अब मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए आप इस तरीके से देख सकते हैं, टीवी में है वही यहाँ पर आपको दिखेगा, ठीक है। थोड़ा सा पीछे दिखाओ कैमरा में। ये देखिए फ्रेंड सारा कुछ ऑनलाइन हो चुका है, जो यहाँ दिख रहा है वही वहां दिखेगा, ठीक है। तो हमने इसको ऑनलाइन कर दिया है। अब इसमें ऑप्शन भी मिल जाते हैं आपको एस डी या एच डी। तो हमने जो देखना है वो एच डी में देखना है। तो सारे कैमरे हम एच डी पर भी सेट कर सकते हैं। बाकी आवाज भी आती है, सब कुछ सुन सकते हैं, ठीक है। तो सारे कैमरे हम एच डी में कर देते हैं, ठीक है। बाकी इसमें ऑप्शन आपको क्या-क्या मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए ये डुअल टैप करूंगा तो ये जूम हो जाएगा, हालांकि इसको भी जूम कर सकता हूं मैं, ये देखिए, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर आवाज आने लग जाती है, ठीक है। वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी इस ऐप के, इस ऐप में आप प्लेबैक भी देख सकते हैं, रात का भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो सेव रिकॉर्डिंग है वो भी आप देख सकते हैं। बाकी लाइव व्यू के साथ साथ बहुत कुछ आपको देखने को इसमें मिल जाता है और काफी सारे ऑप्शन भी हैं इसमें। अब यहाँ देखिए फोन में ये एक माइक का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ हम जैसे क्लिक करेंगे टॉक विद डिवाइस, ठीक है। तो चलिए इसको ओके करता हूँ मैं, इसको अलाउ करता हूँ। तो यहाँ देखिए मैं अगर कहीं पर बाहर भी हूँ, ठीक है, अगर कहीं घूमने गया हूँ, सॉरी इसको पहले बंद करता हूँ मैं, जैसे कहीं घूमने गया तो यहाँ पर मैं बोलूंगा तो मेरे घर वाले जो है वो इजीली सुन सकते हैं। इस टीवी को मैंने यहाँ लॉबी में फिट कर रखा है, अगर मैं किसी से कुछ कहना चाहूंगा तो इस ऐप के थ्रू कह सकता हूँ। तो ये एक बेनिफिट मिल जाता है। बाकी इसमें आप ये जो सीन है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी इसमें और भी कैमरा ऐड कर सकते हैं। तो यही सारे ऑप्शन मिल जाते हैं इस ऐप में। बाकी फ्रेंड ये तो बता दिया मैंने आईफोन के बारे में, अब बता देता हूँ आपको एंड्रॉइड के बारे में। एंड्रॉइड के लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर चले जाना है, इसमें आपको सर्च करना है जीसी मोबाइल, ठीक है। यहाँ पर उसमें आता है आईसी मोबाइल, इसमें आता है जीसी मोबाइल। ये भी सीपी प्लस के लिए, वो भी सीपी प्लस के लिए। तो आपको ये इसमें इंस्टॉल कर लेना है। बाकी सेम प्रोसेस रहने वाला है जो भी आप करेंगे, ठीक है, है सेम, ठीक है। इसका आप लोगो भी देख सकते हैं, दोनों चीजें सेम है और सेम सेटिंग है। तो कुछ इस तरीके से आप इसका भी सेटअप कर सकते हैं। सो फ्रेंड टू स्टेप में मैंने आपको दिखा दिया कि आप कैसे कैमरा जो है ऑनलाइन कर सकते हैं। I hope video आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद, thank you, bye bye.